उम्र चवालीस साल और बस हाई स्कूल पास रॉबर्ट वाड्रा ने महज पाँच साल के भीतर एक लाख रुपए के निवेश से 325 करोड़ से अधिक की संपत्ति बनाई है। देश के सबसे ताकतवर राजनीतिक घराने यानी गांधी परिवार के दामाद प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा के बारे में ये सनसनीखेज खुलासे द वॉल स्ट्रीट जर्नल ने किए हैं। रिपोर्ट का दावा है कि वाड्रा के पास अभी भी 42 मिलियन डॉलर यानी दो सौ तिरपन करोड़ रुपए से ज्यादा की रियल एस्टेट प्रॉपर्टी बची हुई है। साफ है, रिपोर्ट के दावों को माने तो रॉबर्ट वाड्रा ने महज एक लाख रुपए की लागत से खड़ी की गई कंपनी से पाँच साल के भीतर 325 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति बनाई है। द वॉल स्ट्रीट जर्नल पर प्रकाशित रिपोर्ट का दावा है कि वाड्रा की कंपनियों ने 2012 के बाद रियल एस्टेट से जुड़ी कोई बिक्री की है या नहीं, इसकी जानकारी नहीं है, क्योंकि वाड्रा की कंपनियों से जुड़ी बीते दो साल की फाइलिंग के रिकॉर्ड सरकारी वेबसाइट्स पर उपलब्ध नहीं है। केवल सात साल के भीतर वाड्रा एक आम बिजनेसमैन से रियल एस्टेट का बड़ा नाम बन गए। वेबसाइट के मुताबिक वाड्रा के पास रियल एस्टेट कारोबार का कोई खास तजुर्बा भी नहीं है। वेबसाइट की माने तो वाड्रा और गांधी परिवार के लिए महेश नागर नामक व्यक्ति जमीनों के सौदे कराता है। महेश नागर राजस्थान का रहने वाला है और गांधी परिवार से उसके गहरे संबंध हैं। हालांकि नागर इससे इनकार करते हैं। रिपोर्ट का दावा है कि 2004 में जब सोनिया गांधी के नेतृत्व में यूपीए सत्ता में आई, उस समय सोनिया के दामाद रॉबर्ट वाड्रा सस्ते गहनों के एक्सपोर्ट का छोटा बिजनेस करते थे। 2007 में वाड्रा रियल एस्टेट के क्षेत्र में उतरे और स्काई लाइट हॉस्पिटैलिटी प्राइवेटली के नाम से एक कंपनी बनाई। मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स के रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के मुताबिक इस कंपनी को वाड्रा ने 2000 डॉलर से भी कम यानी करीब एक लाख रुपए की रकम से शुरू किया था। अब आइए रॉबर्ट वाड्रा का इतिहास बता देते हैं। 18 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को जन्मे रॉबर्ट वाड्रा का, का परिवार पाकिस्तानी मूल का है। विभाजन के बाद रॉबर्ट वाड्रा के दादा हुकुम राय वाड्रा उन्नीस सौ चौवन में Pakistan से भारत आ गए। उनके पिता राजेंद्र वाड्रा का पीतल का छोटा-मोटा कारोबार था। समय बीतने के साथ ही उनका यह कारोबार फलने फूलने लगा। बात करें उनकी मां की तो मॉरिन वाड्रा स्कॉटिश मूल की है। रॉबर्ट ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा दिल्ली के ब्रिटिश स्कूल से प्राप्त की।
दसवीं तक पढ़ाई करने के बाद उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी। आगे चलकर देश के सबसे विख्यात राजनीतिक परिवार में रॉबर्ट वाड्रा का रिश्ता जुड़ा। 18 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को रॉबर्ट ने सोनिया गांधी और राजीव गांधी की बेटी प्रियंका गांधी से शादी कर ली। इन दोनों की मुलाकात दिल्ली के एक कॉमन फ्रेंड के घर पर हुई थी। ऐसा कहना गलत नहीं होगा, प्रियंका गांधी से शादी करने के बाद रॉबर्ट की जिंदगी ही बदल गई। लेकिन प्रियंका गांधी से रॉबर्ट के शादी के फैसले को उनके परिवार वालों ने पसंद नहीं किया। जमीन घोटाले का भी लगा आरोप रॉबर्ट वाड्रा पर। कांग्रेस के कार्यकाल के दौरान तीन सौ पचास हजार करोड़ के जमीन घोटाले का आरोप भी लगा है। उन पर यह आरोप हरियाणा के एक अफसर अशोक खेमका ने लगाया है। साथ ही अरविंद केजरीवाल सहित कई अन्य लोगों ने भी रॉबर्ट वाड्रा पर तीन सौ करोड़ की संपत्ति को कौड़ियों के दाम खरीदकर ऊंचे दामों में बेचने का आरोप लगाया था। इसके अलावा भी उन पर राजस्थान, हरियाणा और एनसीआर में सैकड़ों हेक्टेयर जमीन बहुत सस्ते दामों पर खरीदकर ऊंचे दामों में बेचने का आरोप है। नकली एंटीक दुकान चलाने का भी लगा आरोप। रॉबर्ट वाड्रा पर एक बार नकली एंटी की दुकान चलाने का भी आरोप लग चुका है। इसके अलावा भी वह कई धोखाधड़ी के मामलों में फंस चुके हैं। वह एक दर्जन से भी अधिक कंपनियां चलाते हैं, जिससे उन्हें करोड़ों की कमाई होती है। अपनी फिटनेस और कपड़ों का रखते हैं ख्याल। रॉबर्ट वाड्रा अक्सर अपनी फिटनेस के लिए काफी चिंतित रहते हैं। साथ ही वह अपने फैशन सेंस के लिए भी जाने जाते हैं। उन्हें हमेशा अच्छे लिबास में देखा जा सकता है। दो हज़ार ग्यारह में रॉबर्ट वाड्रा को एक अंग्रेजी अखबार ने बेस्ट ड्रेस्ड मैन के खिताब से भी सम्मानित किया था। एक लाख रुपए से शुरू किया था व्यापार। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव के दौरान अमेरिका के प्रतिष्ठित अखबार में छपी खबर के अनुसार रॉबर्ट वाड्रा ने दो हज़ार सात में एक लाख रुपए के साथ व्यापार की शुरुआत की थी। मात्र पाँच सालों में उन्होंने दो सौ निन्यानवे करोड़ रुपयों से भी अधिक लाभ कमाकर कुल तीन सौ करोड़ रुपए अर्जित किए। आज उनकी संपत्ति पहले के मुकाबले कई गुना अधिक हो चुकी है। पंद्रह हजार करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं वाड्रा। बता दें कि मात्र एक लाख रुपए से बिजनेस की शुरुआत करने वाले रॉबर्ट वाड्रा की संपत्ति आज कुल पंद्रह हजार करोड़ रुपए की है। उनकी मासिक आय साठ करोड़ रुपए से भी अधिक की है।
साथ ही उन्होंने दुनिया भर में 100 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति खरीद रखी है। उनकी संपत्ति में आधे दर्जन से भी अधिक गाड़ियां शामिल हैं, जिनकी कीमत लाखों में है। यूं तो रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच यूपीए के दौर में ही शुरू हो गई थी, जिसे नरेंद्र मोदी ने 2014 के लोकसभा चुनाव में मुद्दा बनाया था। लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव पास आते आते पहले रॉबर्ट वाड्रा पर प्रवर्तन निदेशालय ईडी के छापे तेज हो गए हैं, जिससे कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। हाल ही में कांग्रेस ने प्रियंका गांधी को पार्टी का महासचिव नियुक्त किया है और दूसरी ओर रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ जांच तेज हो गई है। बुधवार को ही मनी लॉन्ड्रिंग मामले में रॉबर्ट वाड्रा से पाँच घंटे तक पूछताछ की गई। बताया जा रहा है कि उनसे ईडी ने करीब 40 सवाल पूछे थे। यहाँ एक बात बेहद अहम ये है कि खुद प्रियंका गांधी ही उन्हें ईडी के दफ्तर तक छोड़ने गई थी और मीडिया से कहा कि वह रॉबर्ट वाड्रा के साथ है। एक और रॉबर्ट वाड्रा को पूरे गांधी परिवार का साथ है, वहीं दूसरी ओर भाजपा इस मौके को भुनाने में लगी हुई है। रॉबर्ट वाड्रा पर लगे आरोपों के चलते उनके साथ साथ पूरी कांग्रेस को लपेटे में लिया जा रहा है। भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा ने तो ये भी पूछ लिया है कि आखिर एक करोड़पति करोड़पति कैसे बन गया। रॉबर्ट वाड्रा पर लगे आरोपों के चलते भाजपा और कांग्रेस में सियासी बयानबाजी खूब हो रही है। आइए जानते हैं किन आरोपों के चलते रॉबर्ट वाड्रा पर ईडी का शिकंजा कसता जा रहा है। सितंबर 2015 में ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग केस दर्ज करते हुए आरोप लगाया था कि रॉबर्ट वाड्रा की बीकानेर के कोलायत में स्थित स्काई लाइट हॉस्पिटैलिटी कंपनी ने उस जमीन का अधिग्रहण किया है जो गरीब गांव वालों के लिए थी। रॉबर्ट वाड्रा पर आरोप है कि उन्होंने उनहत्तर दशमलव पाँच पाँच हेक्टेयर की इस जमीन को काफी सस्ते में खरीदा और करीब सात गुना फायदे के साथ पाँच दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए में एलिजेनरी फिनलीस कंपनी को बेच दिया। ईडी की जांच के अनुसार एलिजेनरी फिनलीस कंपनी भी फर्जी कंपनी पाई गई है, जिसका ना तो कोई बिजनेस है ना ही शेयर होल्डर्स है। जमीन को गलत तरीके से निजी क्षेत्र को देने के चलते राजस्थान सरकार इस सौदे को पहले ही रद्द कर चुकी है। इसके अलावा ईडी ने इनकम टैक्स सेटलमेंट कमीशन से Bhushan power and steel limited से जुड़ी कार्यवाही का ब्यौरा भी मांगा है।
आपको बता दें कि भूषण पावर वही कंपनी है जिसने एलिजेनरी फिनलीस को जमीन खरीदने के लिए लोन दिया था। यूं तो इस मामले में आरोपियों में वाड्रा का नाम नहीं है, लेकिन उनकी कंपनी स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी का नाम है, जिसके जरिए जमीन खरीदी और बाद में बेची थी। इसी वजह से इस जांच में वाड्रा ही मुख्य है। ईडी ने रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ कई प्रॉपर्टी खरीदने के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया है। इनमें लंदन के बारह ब्रायनस्टन स्क्वायर में स्थित करीब सत्रह दशमलव सात सात करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी के अलावा सैंतीस दशमलव चार दो करोड़ रुपए और छियालीस दशमलव सात सात करोड़ रुपए की दो अन्य प्रॉपर्टी भी शामिल है। आरोप है कि ये सभी रॉबर्ट वाड्रा के नाम पर रजिस्टर हैं। इन प्रॉपर्टीज को खरीदने में यूपीए सरकार के दौरान हुई एक पेट्रोलियम डील से मिले पैसों का इस्तेमाल किए जाने का आरोप है। ईडी उस डील को लेकर भी अलग से जांच कर रही है। इस मामले में संजय भंडारी का नाम भी सामने आ रहा है, जो एक हथियार कारोबारी है। लंदन की बारह ब्रायनस्टन स्थिति जिस प्रॉपर्टी या यूं कहें कि बंगले की बात हो रही है, वह संजय भंडारी ने ही वाड्रा की कंपनी के नाम किया था। भंडारी ने इस बंगले को करीब सत्रह सतहत्तर करोड़ रुपए में खरीदा था और फिर उसकी मरम्मत और सजावट में करीब इकसठ लाख रुपए खर्च हुए। उसके बाद खरीद दाम पर ही इस प्रॉपर्टी को रॉबर्ट वाड्रा की कंपनी स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी के नाम कर दिया गया। संजय भंडारी के खिलाफ भी ईडी और आयकर विभाग जांच कर रहा है। भंडारी के अलावा इस मामले में मनोज अरोड़ा नाम के एक शख्स का जिक्र भी हो रहा है। ईडी के अनुसार संजय अरोड़ा के जरिए ही रॉबर्ट वाड्रा ने इन प्रॉपर्टीज की डील को अंजाम दिया था, जो स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी कंपनी का ही एक कर्मचारी था। वहीं इस मामले में मनोज अरोड़ा का कहना है कि ईडी जानबूझकर उन पर दबाव बना रहा है कि वह रॉबर्ट वाड्रा को इस मामले में फंसाएं। ईडी के अनुसार दो हज़ार नौ में यूपीए की सरकार के दौरान जो पेट्रोलियम डील हुई थी, उसमें रॉबर्ट वाड्रा और उनके साथियों को गलत तरीके से फायदा पहुंचाया गया। भाजपा ने भी आरोप लगाए हैं कि यूपीए सरकार के दौरान हुई पेट्रोलियम और डिफेंस डील से रॉबर्ट वाड्रा ने ढेर सारे पैसे कमाए और इन्हीं पैसों से लंदन में करोड़ों की प्रॉपर्टी खरीदी गई। ईडी इसी प्रॉपर्टी की जांच कर रही है क्योंकि उन्हें शक है कि इनके जरिए कालेधन को सफेद किया गया।
ईडी के सूत्र भी इस बात का दावा करते हैं कि लंदन में स्थित प्रॉपर्टी वाड्रा को पेट्रोलियम डील से हुए फायदे के पैसों से ही खरीदी गई है। इन पैसों को संतेज इंटरनेशनल कंपनी में ट्रांसफर किया गया, जो यूएई की कंपनी है और वहीं से कंट्रोल होती है। इसके बाद संतेज इंटरनेशनल ने एक प्राइवेट होल्डर वोर्टेक्स से लंदन के बारह ब्रायनस्टन स्क्वायर में प्रॉपर्टी खरीद ली। इसके बाद वोर्टेक्स के शेयर स्काईलाइट इन्वेस्टमेंट कंपनी में ट्रांसफर कर दिए गए, जो एक एनआरआई कारोबारी सी थम्पी के नाम पर रजिस्टर थी। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ।